हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं Siridhanya Millet से ambali. तो वैसे मैंने दो रेसिपी शेयर किया है। एक हम ambali बनाए थे दोस्तों Siridhanya Millet से, मतलब जो डायरेक्ट अनाज से, और एक हमने बनाया था अनाज को मतलब Siridhanya Millet को थोड़ा सा सूजी फॉर्म में मतलब हल्का ग्राइंड कर कर। तो दो प्रकार तो मैंने आपको बता दिया है। तो आज हम तीसरे तरीके से बनाएंगे। तो आज हम बनाएंगे Siridhanya Millet का जो आटा होता है उससे बनाएंगे। और ये जो प्रोसेस है दोस्तों बहुत ज़्यादा इजी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आपको वो वाला प्रोसेस थोड़ा सा कठिन लग रहा होगा तो आप इस प्रोसेस से डेली आप बनाकर खा सकते हैं। और सभी जानते हैं कि Siridhanya Millet का ambali जो है हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो चलिए इसे कैसे बनाना है ये हम देख लेते हैं। इसके फ़ायदे के बारे बारे में मैं दूसरा वीडियो बना दूँगी जिसमें आप इसका पूरा फ़ायदे जान सकते हैं कि Siridhanya Millet का ambali खाने से क्या फ़ायदा होता है। तो आज देखिए दोस्तों, ये भगर millet मतलब barnyard millet का आटा है जिससे कि हम ambali तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कप इस आटे को ले लिया है। और ये जो आटा है दोस्तों ये साधारण चक्की से पिसा हुआ नहीं है, ये जो होता है वैदिक आटा चक्की, उससे निकाला गया ये आटा है जो कि और ज़्यादा हंड्रेड परसेंट प्योर होता है। तो इसमें देखिए एक कप मैंने आटा लिया है, उसमें एक कप मैं पानी डालकर इसे घोल बना लेती हूँ जिससे कि इसमें लंग्स बिल्कुल भी ना पड़े। जैसे आपने देखा होगा कि हमने जब Siridhanya Millet से जब बनाया था तो उसे हम आधा घंटा भिगा कर रखे थे, और अगर हम आटा से बनाते तो हमको आधा घंटा भिगाने की ज़रूरत नहीं पड़ता है दोस्तों, इसे हम तुरंत बना सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर एक मिट्टी का बर्तन ले लिए, मिट्टी के बर्तन में बनाना बहुत ज़रूरी है इसे। तो अगर हम जब भी millet से ambali बनाते हैं तो जितना millet रहता है उससे दस या बारह गुना पानी हमें लेना पड़ता है। तो एक कप पानी में मैंने इसे घोल लिया था और बाकी यहाँ पर आठ से दस कप पानी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर आठ कप पानी डाल दिया था। और उसके बाद पानी को हम थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। हल्का सा जब पानी गर्म हो जाए तो जो घोल हमने बनाया है उसे हम यहाँ पर डाल देते हैं। और डालने के बाद इसे चम्मच से मतलब हिलाते जाएंगे थोड़ा थोड़ी देर में कि नीचे आटा बैठे नहीं, इसलिए। तो ये देखिए कैसे उबाल आना शुरू हो गया है और इसे हम थोड़ी देर पकाते रहते हैं। हमें जब तक पकाना है दोस्तों, जब तक कि अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए तब तक हमें इसे पकाना पड़ता है। तो करीब आपको यहाँ पर बनाने में पंद्रह बीस मिनट तो लग ही जाएगा। और अगर हम Siridhanya Millet से डायरेक्ट बनाते हैं तो उसमें आधा घंटा से पौन घंटा के अंदर बनता है। तो ये देखिए, ये देखिए अब ये गाढ़ा होना शुरू हो गया। और इसे हम चम्मच से जब चेक करते हैं तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा इसमें हमें लग रहा है, मतलब हम इसे थोड़ी देर और पका लेते हैं। तो अभी ये पतला है काफ़ी, तो हम इसे थोड़ी देर और पकाते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है दोस्तों। तो ये देखिए अब हम पकाने के बाद गैस को बंद कर दिए। और ये देखिए अभी आटा इसमें कैसे लग रहा है, ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। तो अब हम पंद्रह मिनट बाद हम गैस को बंद कर दिए हैं और इसे हम अब ठंडा होने देते हैं, क्योंकि ये अभी इतना गाढ़ा है लेकिन जब ठंडा हो जाएगा तो और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। और वैसे मिट्टी के बर्तन में बना है तो मिट्टी का बर्तन काफ़ी देर तक गर्म होता है, तो ये इसका पकने का प्रोसेस चलते ही रहता है। आ, उसके बाद जब ये ठंडा हो जाएगा तो ऐसे हम एक कॉटन का कपड़ा लेंगे, मलमल का कपड़ा या फिर कोई सूती का कपड़ा आप ले सकते हैं।
और इसे हम ऐसे कवर कर देंगे। तो एक चौकर कपड़ा लिया था दोस्तों, उसे एक साइड मैंने गांठ लगा लिया है और इसे हम ऐसे फिर बांध देते हैं जिससे कि आसानी से बन जाता है। जैसे भी आपको इजी पड़े वैसे आप इसको कोई भी कॉटन के साफ़ सुथरे कपड़े से इसे कवर करना है ठंडा होने के बाद। और इसके बाद हम इसे आठ से दस घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं और उसके बाद हम आठ से दस घंटे बाद हम देखेंगे। तो मैं इसे रात को बनाई थी तो मैं इसे सवेरे आपको दिखाती हूँ। तो सवेरे पहले हम इसे ढक के रख देते हैं रात को और सवेरे मैं आपको दिखाऊंगी कि ये कैसे हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये अब मैं मॉर्निंग का आपको दिखा रही हूँ। तो सवेरे इसे हम जब चेक करेंगे तो ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है और फर्मेंटेड बोलते हैं ना जो दोस्तों, जो खमीरी, वो ऐसा हो जाता है और वही हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है क्योंकि इसमें गुड बैक्टीरिया आ जाता है। तो ये देखिए दही के जैसे ये जम गया है गाढ़ा, जैसे आप दही को जमाते हैं तो सवेरे ऐसा गाढ़ा हो जाता है। तो देखिए ऐसे जम गया, लेकिन खट्टा बिल्कुल नहीं लगेगा। जैसे आप सोचेंगे कि खट्टा लगेगा, कई लोगों का हमेशा क्वेश्चन रहता है कि खट्टा लगता है क्या, एकदम खट्टा होता है क्या, तो ऐसा खट्टा नहीं होता है एकदम। और ये देखिए दोस्तों, ये बन गया है। तो बस अब ये खाने या फिर पीने के लिए तैयार है। इसे हम आसानी से पी सकते हैं। खाने में तो आ, खाते अच्छा से नहीं बनेगा। आप इसे पीने के लायक ऐसे थोड़ा सा मतलब दही जैसे गाढ़ा बनाइए और इसे आप आसानी से पी सकते हैं। तो मैं इसे दो गिलास में डाल रहती देती हूँ, एक मेरे लिए एक मेरे हस्बैंड के लिए। आ, सवेरे हम हम लोग इसे पी लेते हैं दोस्तों। का और वैसे आप जानते हैं कि मैं हर प्रकार का अलग अलग करती रहती हूँ। कभी हम लोग millet का नाश्ता कर लेते हैं, कभी ambali बना लेते हैं, तो कभी और कुछ बना लेते हैं, क्योंकि हमें अभी वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है तो हम सब चीज़ थोड़ा थोड़ा करते रहते हैं। अगर किसी को कुछ प्रॉब्लम है तो इसे दो महीने तीन महीने अगर आप ambali खाते हैं तो बहुत सारा प्रॉब्लम ठीक हो जाता है, ऐसा खादिर वली जी बोला बोलते हैं।
और इसमें खाने और पीने के टाइम में आप इसमें नमक और स्वाद के लिए थोड़ा सा दही ऐड कर दीजिए, फिर खाना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और दही पसंद नहीं है तो सिर्फ हल्का सा नमक डालकर या फिर बिना नमक कर आप इसे पी जाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। इसे खाली पेट पियेंगे सवेरे तो और भी ज़्यादा फ़ायदे करेगा। तो चलिए दोस्तों, हम अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।